हेलो दोस्तों, जैसा कि आपका SSC CHSL का एग्जाम चल रहा है और तीन अगस्त को फर्स्ट शिफ्ट में जो भी जीके जीएस के क्वेश्चंस पूछे गए थे उनमें से 25 क्वेश्चन मुझे प्राप्त हुए हैं और सारे क्वेश्चन वन बाई वन हम लोग यहाँ पे देखने वाले हैं। तो वीडियो में अंत तक बने रहें और चैनल पे नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें। ठीक है, शुरू करते हैं आज का वीडियो। पहला जो क्वेश्चन पूछा गया था, पंडित रविशंकर का संबंध किस वाद्य यंत्र से है? ठीक है, तो इसका आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा सितार। पंडित रविशंकर का संबंध किससे है? सितार से। और उनको भारत रत्न दिया गया उन्नीस सौ निन्यानवे में, पद्म विभूषण दिया गया उन्नीस सौ इक्यासी में और पद्म भूषण जो दिया गया उन्नीस सौ सड़सठ में उनको दिया गया है। ठीक है, अब देख लेते हैं प्रमुख वाद्य यंत्र और उनके वादक। ठीक है, क्वेश्चन इससे पूछे जा रहे हैं, रिपीट हो रहे हैं, तो ये आप लोग देख के जाएंगे। सितार से संबंधित है पंडित रविशंकर, उमाशंकर, बुद्धादित्य मुखर्जी, विलायत खान, शाहिद परवेज और बंदे हसन। ठीक है, ये सब सितार से संबंधित हैं। सरोद वादक की बात करें तो अमजद अली खान, अलाउद्दीन खान, अली अकबर खान, विश्वजीत राय चौधरी, मुकेश शर्मा, बुद्धदेव दास गुप्ता। ठीक है, यहीं पे संतूर वादक की बात करेंगे शिव शिव कुमार शर्मा, ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है सी एच सी एच एस एल के एग्जाम में। भजन सोपोरी। ठीक है, शहनाई वादक की बात करें तो बिस्मिल्लाह खान, अली अहमद, हुसैन खान, दयाशंकर जगन्नाथ। यहीं पे बांसुरी वादक कौन कौन है? हरिप्रसाद चौरसिया, इंपॉर्टेंट है हरिप्रसाद चौरसिया, पन्नालाल घोष और राजेंद्र कुलकर्णी। ठीक है, यहीं पे तबला वादक की बात करें जाकिर हुसैन, अल्लाह रखा खान, गुदई महाराज, किशन महाराज, लतीफ़ खां और सुखविंदर सिंह। वायलिन वादक की बात करें तो T N Krishnan, doctor N Rajam और एल सुब्रमण्यम। ठीक है, पखावज की बात करें तो गोपाल दास, ठाकुर लक्ष्मण सिंह, छत्रपति सिंह, रहमान खान। ठीक है, अब बात करेंगे रुद्र वीणा वादक की तो उस्ताद सादिक अली खान और असद अली खान। यहीं पे वीणा वादक की बात करेंगे तो यल बा, एस बालचंद्रन, कृष्ण भागवतार और बदरुद्दीन डागर। ठीक है, किससे संबंधित हैं? वीणा से। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस आईएनसी की स्थापना कब हुई थी? तो ये हुआ था स्थापना 28 दिसंबर अठारह सौ पचासी को। किसके द्वारा किया गया था? तो ए ह्यूम के द्वारा किया गया था। और बॉम्बे के गोकुल गोकुलदास तेजपाल संस्कृत कॉलेज में इसकी स्थापना की गई थी। और प्रथम अध्यक्ष जो थे व्योमेश चंद्र बनर्जी थे। और उस समय कितने सदस्य मौजूद थे? कुल बहत्तर सदस्य मौजूद थे जब कांग्रेस की स्थापना की गई थी। और भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था? ये भी वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये था डफरिन। ठीक है, डफरिन था जबकि आईएनसी की स्थापना यानी भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना की गई थी। अब कुछ इंपॉर्टेंट सेशन देख लेते हैं आईएनसी की, जो कि आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो अठारह सौ छियासी में कलकत्ता अधिवेशन इंपॉर्टेंट है, अध्यक्षता की गई थी दादा भाई नौरोजी के द्वारा। और प्रतिनिधियों की संख्या कितनी हो गई थी? बढ़कर 436 हो गई थी। पहले अधिवेशन में कितने? केवल बहत्तर थे, उसके बाद दूसरे अधिवेशन में 436 हो गए थे। अठारह सौ सतासी मद्रास अधिवेशन ये तीसरा था, सैयद बदरुद्दीन तैयब जी। इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष बने थे तीसरे अधिवेशन में। और चौथा जो था अठारह सौ अट्ठासी में हुआ था, इलाहाबाद में हुआ था, जॉर्ज यूल के द्वारा अध्यक्षता की गई थी। प्रथम अंग्रेज अध्यक्ष बना था, इस वजह से ये भी इम्पोर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट अठारह सौ छियानवे में बारहवां अधिवेशन कलकत्ता में हुआ था। एम रहमीतुल्ला रहीमतुल्ला सयानी पहली बार राष्ट्रीय गीत वंदे मातरम कब गाया गया था? अठारह सौ छियानवे में बारहवें अधिवेशन में। कहाँ पे? कलकत्ता में। यहीं पे 1906 के कलकत्ता अधिवेशन में दादा भाई नौरोजी ने अध्यक्षता की थी। स्वराज्य शब्द का प्रथम बार जो है प्रयोग अध्यक्ष द्वारा किया गया था। और मुस्लिम लीग की स्थापना भी हुई थी कब? 1906 में ही, ठीक है, ये भी याद रखेंगे। 1907 सूरत अधिवेशन याद होगा आप लोगों को, रास बिहारी घोष के द्वारा किया गया था। कांग्रेस का विभाजन एवं सत्र समाप्ति, ठीक है, 1907 में ही कांग्रेस का विभाजन हुआ था। अब बात करेंगे 1911 की कलकत्ता अधिवेशन, जिसकी अध्यक्षता बिशन नारायण धर के द्वारा किया गया था और इस अधिवेशन में पहली बार जो है राष्ट्रगान गाया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था कि मुगल बादशाह हुमायूं ने किस नगर की स्थापना की थी? किस किस नगर की स्थापना की गई थी हुमायूं के द्वारा? तो यह किया गया था 1533 ईस्वी में। हुमायूं ने दीन पनाह नगर की स्थापना की थी। हुमायूं की जीवनी का नाम क्या था? हुमायूं नामा, जो कि उसकी बहन जो है गुलबेदन गुलबदन बेगम के द्वारा लिखा गया था। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चौसा का युद्ध 25 जून पंद्रह में शेर खां और हुमायूं के मध्य हुआ था। इस युद्ध में शेर खां विजयी हुआ था। इसी युद्ध के बाद जो है शेर खां ने जो है शेर शाह की उपाधि धारण की थी। अब चौथा चौसा का युद्ध हुआ था 25 जून पंद्रह में। उसके बाद बिलग्राम युद्ध वेरी इंपॉर्टेंट है, सत्रह मई 1540 में ये हुआ था। शेर खां व हुमायूं के मध्य हुआ था और इस युद्ध में भी हुमायूं जो है पराजित हुआ था। शेर खां ने आसानी से दिल्ली व आगरा पर अधिकार कर लिया था इस युद्ध के बाद। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, Apsara dance, Behar dance, Chhali dance ETC are the aspects of which classical dance form. Apsara नृत्य, बाहर नृत्य, चली नृत्य, दशावतार दशावतार नृत्य, गोसाई प्रवेश और झुमरा किस शास्त्रीय नृत्य के रूप हैं? तो ये आपका है शास्त्रीय नृत्य का, सत्रिय नृत्य की, जो कि असम का शास्त्रीय नृत्य है। कई शैलियों में विभाजित किया गया। अप्सरा नृत्य, बिहार नृत्य, चली नृत्य, दशावतार नृत्य, मनचोक नृत्य, नटुआ नृत्य, रस नृत्य, राजघरिया नृत्य, गोसाई प्रवेश, बार प्रवेश, गोभी गोपी प्रवेश, झुमरा, नाडुभंगी और सूत्रधारा इसके जो है रूप हैं। संविधान का अनुच्छेद 22 क्या सुनिश्चित करता है? तो अनुच्छेद 22 सुनिश्चित करता है गिरफ्तारी और कुछ मामलों में नज़रबंदी के खिलाफ संरक्षण। ठीक है, डिटेल में जानते हैं। अनुच्छेद 22 के अनुसार किसी भी व्यक्ति को जिसे गिरफ्तार किया गया है, ऐसी गिरफ्तारी के कारणों के बारे में यथाशीघ्र बताए बिना हिरासत में नहीं रखा जाएगा और न ही उसे अपनी पसंद के वकील से परामर्श करने और बचाव करने के अधिकार से वंचित किया जाएगा। ठीक है, 2011 की जनगणना से क्वेश्चंस पूछे ही जा रहे हैं और इस जनगणना से इस बार क्वेश्चन पूछा गया कि किस राज्य में सबसे अधिक महिला साक्षरता दर रही थी।
तो केरल की सबसे ज़्यादा महिला साक्षरता दर रही थी। ए, टोटल अगर साक्षरता साक्षरता दर की बात करें तो वो भी सबसे ज़्यादा था केरल का चौरानवे परसेंट। यहीं पे पुरुष साक्षरता दर केरल की छियानवे दशमलव एक एक प्रतिशत और महिला साक्षरता दर जो थी वो बयानवे दशमलव जीरो सात प्रतिशत, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा साक्षर केरल, सबसे ज़्यादा महिला साक्षर केरल, सबसे ज़्यादा पुरुष साक्षर केरल में ही थे। लक्षद्वीप की बात करें अगर केंद्र शासित प्रदेश की तो इक्यानवे दशमलव आठ पाँच ओवरऑल और पुरुष साक्षरता दर पंचानवे दशमलव पाँच छः और महिला साक्षरता दर सत्तासी दशमलव नौ पाँच प्रतिशत। और सबसे कम साक्षरता दर कितनी थी, किसकी थी? बिहार की थी और कितनी थी? इकसठ दशमलव आठ जीरो ओवरऑल, इकहत्तर दशमलव दो जीरो साक्षरता दर पुरुष की थी और इक्यावन दशमलव पाँच जीरो जो है साक्षरता दर महिला की थी बिहार राज्य में। दो अक्टूबर को क्या मनाया जाता है? तो दो अक्टूबर को मनाया जाता है अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस, ठीक है। इंपॉर्टेंट डे से भी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं। हर साल अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस जो है दो अक्टूबर को मनाया जाता है। अंतर्राष्ट्रीय अहिंसा दिवस को मनाने की शुरुआत पंद्रह जून दो हज़ार सात में हुई थी और नौ जनवरी प्रवासी भारतीय दिवस को जो है प्रवासी भारतीय दिवस मनाया जाता है, एनआरआई डे। बारह बारह जनवरी को राष्ट्रीय युवा दिवस मनाया जाता है, स्वामी विवेकानंद के जन्म दिवस को, ठीक है। तीस जनवरी को महात्मा गांधी का शहादत दिवस को शहीद दिवस के नाम से जाना जाता है और दो फरवरी को विश्व आर्द्र भूमि दिवस यानी कि wetland day, world wetland day मनाया जाता है दो फरवरी को। चार फरवरी को मनाया जाता है विश्व कैंसर दिवस, ठीक है, इंपॉर्टेंट है। सात अप्रैल को मनाया जाता है विश्व स्वास्थ्य दिवस, बाईस अप्रैल को विश्व पृथ्वी दिवस, चौबीस अप्रैल को राष्ट्रीय पंचायती दिवस, पाँच जून को विश्व पर्यावरण दिवस और उनतीस जुलाई को अंतर्राष्ट्रीय बाघ दिवस मनाया जाता है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, श्री रामकृष्ण परमहंस का जो मूल नाम यानी कि ओरिजिनल नाम था, वास्तविक नाम था, वो क्या था? तो वो था गदाधर चट्टोपाध्याय, ठीक है, चट्टोपाध्याय, गदाधर चट्टोपाध्याय नाम था किसका? रामकृष्ण परमहंस का। और कुछ इंपॉर्टेंट देख लेते हैं, तो ये नरेंद्र नाथ दत्ता किसका वास्तविक नाम था? तो स्वामी विवेकानंद का वास्तविक नाम क्या था? नरेंद्र नाथ दत्ता। परमहंस योगानंद का वास्तविक नाम क्या था? तो मुकुंद लाल घोष। और रमन महर्षि का वास्तविक नाम क्या था? वेंकट रमन अय्यर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा गया था, the political part of the constitution has been taken from which country? Bharat की संसदीय शासन प्रणाली किस देश के संविधान से लिया गया? तो ये लिया गया है ब्रिटेन के संविधान से। और जो कुछ इंपॉर्टेंट पार्ट्स लिए गए थे ब्रिटेन के संविधान से वो भी जानना जरूरी है। संविधान में एकल नागरिकता, कानून निर्माण प्रक्रिया, विधि का शासन, मंत्रिमंडल प्रणाली, न्यायालय के विशेषाधिकार, संसदीय विशेषाधिकार और द्विसदनात्मक द्विसदना सदनवाद को को जो है ब्रिटिश संविधान से लिया गया है। आईएसएसएफ चैंपियन रुद्राक्ष बाला साहेब पाटिल किस राज्य से संबंधित हैं? तो ये मुंबई से संबंधित हैं। और भारतीय निशानेबाज रुद्राक्ष पाटिल ने मिस्र के काहिरा में आयोजित I S S F rifle pistol विश्व चैंपियनशिप 2022 में जो है व्यक्तिगत पुरुषों की 10 मीटर एयर राइफल में क्या जीता था? स्वर्ण पदक जीता था, इसलिए ये जो है इंपॉर्टेंट है। 2020 के अनुसार भारत में मैंगनीज का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन है? तो 2020 के अनुसार जो सबसे ज़्यादा मैंगनीज का उत्पादक राज्य है वो है मध्य प्रदेश। 2019-20 में भारत में कुल मैंगनीज उत्पादन का 33% हिस्सा मध्य प्रदेश का था, ठीक है। यहीं पर अगर भंडारण की बात करें, ये उत्पादन जहाँ पे उत्पादन की बात करेगा तो मध्य प्रदेश, और भंडार की बात करेंगे तो मैंगनीज अयस्क का सर्वाधिक भंडार कहाँ पे? उड़ीसा में है, ठीक है। अब बात करेंगे bauxite, nickel, chromite, iron ore, ये सबसे ज़्यादा उड़ीसा में पाया जाता है। यहीं पे मैंगनीज की बात करेंगे मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा, कोबाल्ट झारखंड में, कॉपर जो है मध्य प्रदेश में, और गोल्ड कहाँ पे है? कर्नाटक में है। डायमंड की बात करेंगे तो वो भी मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा है। Bauxite, nickel, chromite, iron ore के मामले में उड़ीसा नंबर वन पे है। मैंगनीज का आप मध्य प्रदेश जानते हैं, cobalt Jharkhand, copper Madhya Pradesh, gold Karnataka में, ये इंपॉर्टेंट है, देख लेंगे। फिर लीड के, लेड और सिल्वर की बात करें तो ये राजस्थान, लेड की बात करेंगे तो राजस्थान में सबसे ज़्यादा पाया जाता है लेड, और डायमंड जो है मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा डायमंड का उत्पादन मध्य प्रदेश में होता है, ठीक है। लेड सिल्वर राजस्थान में है, टिन छत्तीसगढ़ में, only state in India Chhattisgarh में टिन सबसे ज़्यादा पाया जाता है। मैग्नीशियम तमिलनाडु में, लाइमस्टोन मध्य प्रदेश में, और मीका जो होता है अभ्रक वो आंध्र प्रदेश में सबसे ज़्यादा इसका उत्पादन होता है। स्वयं सहायता समूहों के डिजिटलीकरण पर एक परियोजना ई शक्ति किसके द्वारा शुरू की गई थी? नाबार्ड के द्वारा ये जो है शुरू किया गया है। और नाबार्ड का मुख्यालय मुंबई में, इसकी स्थापना 12 जुलाई उन्नीस सौ बयासी को छठवें पंचवर्षीय योजना के दौरान हुई थी। नाबार्ड के वर्तमान में अध्यक्ष कौन है? श्री शाहजी केवी जो है वर्तमान अध्यक्ष है नाबार्ड के। सुतापा तालुकदार का संबंध किस शास्त्रीय नृत्य से है? तो ओडिसी, ओडिसी जो है नृत्य शैली से संबंधित है सुतापा तालुकदार, ठीक है। सैंड फ्लाई मक्खी के काटने से कौन सा रोग होता है? तो सैंड फ्लाई मक्खी के काटने से होता है कालाजार, याद रखेंगे कालाजार होता है। एक क्वेश्चन केमिस्ट्री से पूछा गया था, फोर एफ कक्षक में उपस्थित एक इलेक्ट्रॉन के लिए क्वांटम संख्याओं का कौन सा समूह सही है? ऐसे ही चार सेट का चार ऑप्शन आपका दिया गया था। तो अगर फोर एफ की बात करें तो एन, एन आपका होता है मुख्य क्वांटम नंबर, एल होता है एजीमुथल क्वांटम नंबर, एम जो होता है मैग्नेटिक क्वांटम नंबर, और ये होता है आपका स्पिन क्वांटम नंबर। तो N is equal to four electron के लिए होता है आपका N is equal to four, L is equal to three, M is equal to plus one और एस इज इक्वल टू होता है प्लस हाफ।
अब इंपॉर्टेंट है कि आप टू एस, टू पी और थ्री डी भी देख लें, क्योंकि आप क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं तो ये भी चांसेस है पूछे जाएंगे। तो टू एस की बात करेंगे तो एन इज इक्वल टू होगा, एल इज इक्वल टू जीरो होगा, एम इज इक्वल टू जीरो होगा, एस आपका होगा plus minus half. Two P के लिए बात करें तो एन इज इक्वल टू टू हो जाएगा, एल इज इक्वल टू वन हो जाएगा, एम आपका माइनस वन जीरो वन हो जाएगा, ठीक है। एस जो होगा आपका प्लस माइनस हाफ हो जाएगा। यहीं पे थ्री डी की बात करेंगे तो एन इज इक्वल टू थ्री हो जाएगा, एस टू हो जाएगा और एल की बात करें तो ये माइनस टू से प्लस टू तक, ठीक है, minus two, minus one, zero, one और टू, ठीक है। और एस की बात करेंगे प्लस माइनस हाफ ये हो जाएगा, ठीक है। हरित क्रांति संबंधित है तो हरित क्रांति संबंधित खाद्यान्न उत्पादन से कुछ एडिशनल फैक्ट जान लेते हैं हरित क्रांति के बारे में, ठीक है। हरित क्रांति शब्द का प्रयोग सबसे पहले विलियम गौड़ ने किया था और नॉर्मन बोरलॉग हरित क्रांति के जनक के रूप में जाने जाते हैं। विश्व में शुरुआत कब हुआ था? 1960 में, भारत में 1965 से 1968 में, और हरित क्रांति की शुरुआत मैक्सिको से हुआ था, ठीक है। भारत में हरित क्रांति का नेतृत्व मुख्य रूप से एम एस स्वामीनाथन को इसका श्रेय दिया जाता है। वर्ष 1970 में नॉर्मन बोरलॉग को उच्च उपज देने की, देने वाली किस्मों high yielding varieties H Y V S को विकसित करने के लिए उनके कार्य के लिए नोबेल पुरस्कार दिया गया था, ठीक है। Next C three H three O का नाम पूछा गया था तो इसका होता है हाइड्रोक्विनोन नाम होता है और ये फोटोग्राफी में इसका इस्तेमाल किया जाता है, C three H three O. Next question पूछा गया था भारतीय तीरंदाजी, भारतीय तीरंदाजों ने इराक के सुलेमानियाह में आयोजित एशिया कप 2022 स्टेज 2 में कितने मेडल जीते थे? तो कुल मेडल जो जीता गया था 14 मेडल था, जिसमें 8 स्वर्ण मेडल, 4 रजत और 2 कांस्य पदक शामिल था, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन आज के आपके एग्जाम में सी एच एस एल में फर्स्ट शिफ्ट में पूछे गए थे 3 अगस्त को। ऐसे इंपॉर्टेंट वीडियोज़ एनालिसिस के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। Thank you.